शारुक खान बॉलिवुड के एक महान कलाकार है उन्हें हर कोई पसंद करता है उनका रोमेंटिक अंदाज फैंस को अक्सर पसंद आता है और फिल्मों में उनका यही अंदाज फैंस को ज्यादा अट्रेक्ट करता है बास्ता में हम कह सकते हैं कि शारुक खान हिंदे सिनिमा के सबसे महान कलाकारों में से एक है और उनकी प्रसिद्धी की वज़ा से ही उनका परिवार भी हमेशा पेपर राजी की सुर्ख्यों में रहता है और उन्हें मौजनी फॉलो किया जाता है जाहे उनके तीनों बच्चे आयन, अहाना और अबराम हो चाहे उनकी बीवी गौरी खान ही क्यों ना हो अक्सर पेपराजी उन्हें फॉलो करती है और उनकी हर एक चीज जानने की कोशिशों में रहती है लेकिन आपको बता दे कि शारुक के परिवार में सिर्फ यही लोग शामिल नहीं है यहाँ पर उनकी एक बहन भी है और बहन का नाम है शेहनाज लालारुक खान उनकी ये बहन बहुत ही नॉर्मल लाइफ जीती है हमेशा शोशल मीडिया और पैपराजी से दूर अपनी जिन्दिगी जीती है आपको बता दे कि वो शारुक खान से 6 साल बड़ी है लेकिन अभी तक भी वो कबारी है उन्होंने शादी नहीं की है आज जब हम आप से शारुक की बहन के बारे में बात कर रहे हैं तो ऐसे बहुत सारी लोग होंगे जिन्हें ये नहीं पता होगा कि शारुक खान की एक बड़ी बहन भी है जो उन्हीं के साथ रहती है तो आज इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं शारुक खान की बहना शेहनाज के बारे में आपको जानकर हैरानी होगी कि शेहनाज मानसिक तोर पर स्वस्थ नहीं है जेहा दरसल हम उन्हें पूरी तरह से मानसिक तोर पर बिमार तो नहीं कह सकते हैं लेकिन वो mentally थोड़ी disturbed हैं आप तो जानते ही हैं कि शारुक खान दिल्ली के रहने वाले हैं और उन्हें बहुत ही कम उम्र में अपने माता पिता को खो दिया था और उसी दिन से उनका जीवन अपने परिवार के इर्ध गिर घुमता है शेहनाज शारुक खान की बड़ी बहन है और अभी भी उनकी शादी नहीं हुई है शादी इसलिए नहीं की क्योंकि वो करना नहीं चाहती थी बलकि इसलिए नहीं की क्योंकि वो मानसिक रूप से बिमार है जेहां आप सही सुन रहे हैं मानसिक रूप से बिमार हम वास्तव में उन्हें मानसिक रूप से बिमार नहीं कह सकते लेकिन वो मानसिक तोर पर परिशान है, दिस्टब्ड है शहनास शारुक खान से 6 साल बड़ी है और उनके घर परिवार में उनके साथ ही रहती है सूतरों के अनुसार शहनास तब डिप्रेशन में चली गई थी जब उन्होंने अपनी आखों के सामने अपनी मा के शब को देखा तब से वो बिमार है, मानसिक रूप से बिमार है क्योंकि वो अपने माता-पिता को बहुत याद करती थी क्योंकि उसने उन्हें बहुत कम उम्र में खो दिया हलांकि शारुकान हमेशा ही अपनी बड़ी बहन के बहुत करीब रहे, उनसे हमेशा ही प्यार करते रहे शेहनाज अब बहुत ठीक हो गई है लेकिन उसने अपने भाई की तुलना में बहुत कम प्रोफाइल्स बनाई है वो एक आव इंसान की तरह जीवन जीती है वो कभी कबार परिवार के साथ सारवजनिक तोर पर नजर आ जाती है लेकिन जादतर जीवन वो अपना शांधी रखती है जतना की संभव हो जब किसी की वहन अपने भाई के रूप में विश्व में प्रसिद हो जाए खैर हम आशा करते हैं कि वो अपनी बिमारी से जल्द ही स्वस्थ हो जाए और वो अपनी नॉर्मन लाइफ में वापस आ जाए है शारुखान और उनका परिवार उनका अच्छे से खयाल रखते हैं और वो भी पूरी कोशिश करती है इन सब चीजों से दूर होने की जानकारी कैसी लगी नीचे कमेंशेशन में ज़रूर बताएगा और आप तक ऐसे ओर भी कई किस से कहानिया पहुचाते रहेंगे इसलिए चैनल के साथ बने रहे है डेली श्रेंडिंग न्यूज की रिपोर्ट सब्सक्राइब करे हमारा चैनल ऐसी ही लेटिस्ट और इंट्रस्टिंग न्यूज के लिए